So hey guys and welcome back to the part 4 Previous video में हमने यहाँ पर यह हमारा status page का पूरा complete setup And साथ में जो हमारा call वाला page है यह जो हमने call section है यह पूरा create कर लिया था हमने यहाँ पर यह देख लिया था कैसे हम यह icons setup करते हैं And साथ में कैसे हमारा यह video वाला icon आया Cooper Tina Icons की वज़े से ठीक आज की वीडियो में हम ना एक settings page बनाने वाले that will be linked कि जैसे हम whatsapp में settings पर click करते हैं कि हमारा settings वाला page load up होना चाहिए वो हम कैसे create करते हैं वो हम आज की वीडियो में समझेंगे तो उसके लिए क्या करते हैं सबसे वेले चीज तो यहाँ पर आके widgets वाले section में आने के बाद हम यहाँ पर एक file create कर लेंगे जिसका नाम है settings ठीक है settings.settings settings page dot dot ठीक है यहाँ पर मैं file create करना हूँ that is settings page dot dot अब इसके अंदर हम को क्या करना है इसके अंदर यहाँ पर हम क्या करेंगे import करेंगे हमारी file that is import करेंगे हम क्या हमारा package package import करने का यह करेंगे क्या हमारा flutter what I'll write here is import किया then package package के बाद यहां पर लिखा मैंने flutter flutter के बाद यहां पर लिखूँगा हमें क्या material dot dot ठीक है तो हमने यहां भी क्या किया हमारी जो files है इसको package को हमने import कर लिया then यहां पर मैं लिखता हो kya then I'll write here as stateless widget stateless widget stateless widget का क्या होगा उसकी जो class होगी that will be settings page settings page मेंने इसки class कर दीए and हम को क्या करना है हम को यहां पर return करना है return क्या करना है हम है डव्रेकं करना है container एक काम करते हैं इस इस पर color वह है colors.black ठीक है यह करके देख लेते हैं एक पर इसको test out करते हैं कि भाई क्या यह चल भी रहा है कि नहीं चल रहा है तो हम चाहेंगे हमारे main पर पर जाएंगे हम यहाँ पर यहाँ पर देख रहे हो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है slash करके ऐसा लिखा है तो slash करने के बार हम क्या करते हैं यहाँ पर आएंगे यहाँ पर हम बना देते हैं एक file for settings page ठीक है तो हम लिखेंगे settings page एंड इसको क्या करते हम कैसे denote करेंगे इसको context के बार इसको denote कैसे करना है हमको हमारा settings जो page हमने अभी बनाया न उसको attach करके ठीक यह हमारा settings page ऐसे attach हो गया अब क्या करना है अब न एक बार reload करते हैं and let's see क्या होता है reload किया reload हो गया है चाहते है ने यहां पर क्या है आप करने पर कुछ नहीं हो रहा है कि तो अभी अधाप नहीं हुआ है उसको मुझे इक बार देखना पड़ेगा क्या हुआ है यहां पर क्या आररा है ओके सो सेटिंग सपेज तो यहां पर तो मरी सेटिंग सेज़ की वालियू से रेस्ट तो तो सही है रेट क्या करता हूं मैं एक बार चेक मार लेता हूं में पॉर्माट पॉर्माट हो गया देन यहां पर क्या गरा इस पर अधिए और रिलोड करते हैं तो यह पर चाहर्ट पेज हृताव इसको ख्योन अधि यहां पर तो यहां पर हमने क्या किया है हमने सबसे पहले चीज तो यहां पर हमने हमको एक वो बनाने हमको हमारा सेटिंस बनाना है तो सेटिंस बनाने लिएम को क्या करना पड़ेगा हो किरफ उसने का एकाप बन के यहां लिए के सेटिंग पेजर टाईटल टाइटलών के अंदर मैं क्या लिपता हूँ? टेक्स्ट, टेक्स्ट के अंदर यहां पर क्या आता है हमारा सेटिंग्स, तो इसपैस से लिख सकते है है एंड क्या करेंगे इसकी göra-standing है उसकी styling को मैं कैसे दे दूंगा एस ताइलिगे एसे टेक्स तायल देन श्टायल में टेक्स टाल रॉनियु बात यह पर आल रहे टीट वर्ड इल रहे टॉरेट फॉर्ट इस फॉर्ण सेई विल बेट 20 यह अपर सेमी कोलन और अदक आधा तो वाट इट सेस तो एक बार इसको रिलोड करते है एंड लेट्स चेक की चल रहा है की नहीं चल रहा है हमारा नहीं स्टिल इस नार्ट यह नो चिल अभी भी यह लोड नहीं हो रहा है तो क्या है यहां पर हमको देखना पड़ेगा पहने तो यह चीज की हटाओ उसे की का भी यह आपकोई रोल नहीं है ठीक है अन यहां पर क्या है होंपेज है हमारा होंपेज है तो होंपेज में तो फुछ चेंज़ नहीं करना है धिक सो अब फॉर्माट एंड वर्ट वेसल रिलोट देखते हैं चलो और तो यहां पर तो ठीक है क्लिक करने पर बरावर चल रहा है ए तो यहां पे क्या कर रहा है हमने का नाम को results Fina करना है, हमारा यह pen result क्या है, fifth, वालीdes of tenth हमाई settings की, तब हम क्या करें, यहां पर रुखो, मैं क्या गरता हूँ ? मैं क्या करता हूँ ? मैं इसको एक बार reload करके दिखाता हूँ, तो रिलोड हुआ, छीक, यहाँ पर गए, settings पर गए, नहीं चल रहा, हम क्यों क्या करना है, फिर हम नहीं चल रहा, तो हम क्या करेंगे, हम आएंगे उपर, उपर आने के बार इधर पे, right after year, हमको चाहिए करना है, pop up menu button, pop up menu button कि इधर है, हमारा pop up menu button यह है, ठीक है, तो pop up menu button हम को एक चीज add up करने है that is what हमको यहाँ पर लिखना है कि select होने पर क्या होना चाहिए right तो हम क्या करेंगे हम यहाँ पर लिखेंगे कि on select कि जैसे ही इस पर select हो the pop-up menu बटन तुम किसी pop-up menu पर click कर रहे हो तो क्या होना चाहिए कि हमारी जो value है that is क्या कि जो हमारा result है यहाँ पर मैंने यहाँ पर क्या value दिया था ठीक है तो जब हमारी जो value है वो किसके बराबर हो equals to equals to हो हमारे 1K ठीक इसको मैं क्या करता हूँ ऐसे लिखूँगा on select कैसे यह प्लस यह यह यहाँ पर क्या करता हूँ मैं लिखता हूँ रागेट्स के इंदर में लिखूँगा कि if जो मेरी value है value that is equals to equals to 6 then क्या करना है होजे then कर देना है नावीगेटर पर click and मेरा जो नावीगेटर है नावीगेटर वो मुझे देदेगा पुष्ट नेम पुष्ट नेम किसका देदेगा context and root name मुझे क्या देना है यहाँ पर root name मुझे देना है मेरा root root name क्या है मेरा settings जो मेरा settings page बने वहाँ पर बनाया है मैंने value 6 क्यों लिखे है क्योंकि हमारी जो pop-up menu है उसकी value क्या है 6 है एक बार reload किया reload करने के बाद अगर मैं यहाँ जाता हूँ and मैं settings पर click करता हूँ देखो मेरा settings का page open हो गया हो गया तो ऐसे हमने यहाँ पर navigator का यूज करके हमारे settings वाला page यहाँ पर open करवा दिया है ठीक अब हम आते हमारे settings page पर जो कि हमारा main page है okay in that page what we have to do here is कि हमको इसकी पूरी styling करने है ठीक है हमको देखना है कि settings page को कैसे हम यहाँ पर पूरा बना सकते है and कैसे exact copy हो लगे हमारे WhatsApp की तो क्या करेंगे हम सबसे बहले ना यहाँ पर app बार तो हमने बनाई दिया है heading उसकी पूरी create करी दिया है हमको क्या करना है यहाँ पर आने के बाद और right after this app बार हम यहाँ पर बनाते हैं इसकी body ठीक है तो body कैसे बनेगी body हम यहाँ पर लिखेंगे single child scroll view जैसा कि हमने बाकी सब खुले बनाया है एंड बाकी वो सारा procedure तो पता ही है सीम साही चलने वाला है कि हम सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले हमें यहाँ पर बनाऊंगा एक column ठीक है सबसे पहले मैंने यहाँ पर column बनाया और डृट गोलम फैट चैल्ड के अनदर मैं क्या करूंगा यहां पर लिखूंगा लृट अ गालनन यशॉट गैट कॉलॉम लिब दूगा यहां पर मैं घॉलन के बाद वाट आ डुईर इस च्छेहर्ड, च्छेहर्यन के अंदर यहां पर बनाता हूं कैंभ है container container के अंदर what I'll do here is I'll write margin margin के बाद देखता हूं edge inserts dot symmetric symmetric के बाद यहाँ पर क्या करता हूं यहाँ देखो अगर लग रहा हूं कि यहाँ इता सब code करने की ज़रुवत नहीं है तो एक बार देखना कि हमारी सारी ना WhatsApp की जित्ती भी हमने चीशे बनाई सब में initial code लगबख लगबख सेम है देखो padding margin इसमें भी लगबख सेम ही सा बन रहा है वही सेम चीज़ बार बार repeat हो क्योंकि यह लोग आपको नहीं बहुत जादा measure करके नहीं बना मतलब बहुत जादा accurate accurate in the sense सारी लगबख settings की जो value रह जाएगा container के अंदर child मैं यहां पर लिखूंगा row ठीक रो के अंदर what I do here is children children के अंदर मैं यहां पर लिखता हूँ हमारा clip circular में value किती 40 ठीक और यहां पर क्या आजाएगा child child के अंदर के अंदर के आएगा मेरा image image के अंदर के आएगा asset क्योंकि मैं यहां पर asset मतब अपना जो मेरी पास initial file है जो मैंने asset folder ना बनाई है उसी में से मंगा रहा हूँ so profile one dot jpg इधर पर हम blue hoop तो लगाएंगे नहीं क्योंक पर बाकी सारी चीज़ें तो same ही रहेंगी that is height is 65 you know width is 65 and that यह क्या हुआ format करा हूँ कि यहां पर मैंने इस bracket के बाहर कर दिया तो तो मेरी क्या होगी height 65 width 65 and box width dot cover तो एक बार restart किया इसके बाद में गया यहां पर settings page पे settings page पे गया तो देखो मेरा profile दो दिख रहा है बट यार वो सा setup वो सा सही सा नहीं आ रहा देखो ना तो इसमें ठंक से padding आई है मार्जिन आया है मार्जिन दोके रूपर से सही है बट एक बार पाडिंग रहे गए तो मैं क्या करता हूँ मेरा जो कॉलम है उसको मैं इसको ना मैं पाडिंग में राप कर देता हूँ और इसको क्या करूंगा ओल की जगा एल्रेट से में ट्रिक से में ट्रिक मैं मैं क्या करूंगा और इस आंटल मैं अर्टिकल मैं लिख दूंगा फाइफ टिक तो डाट विल बी परफेक्ट एक बार रीलोड करके देख ले ने कहीं कुछ लगते नहीं देखो यह सही है लगा है ठीक है यह तो हो गई मेरी इमेज अब यहां पर क्या है भाई वह पुराना सीन तो इक काम करते हैं कॉल वाले में जाते हैं यहां पर क्या है पाइडिंग लगी है पाइडिंग के बाद क्या है कोडर कोडर लगा है इन इसका मिल जाएगा इसमें मिल जाएगा नई तो स्टेटस में मिल जाएगा नई तो इसमें जो मतलब इनीशिल गया रहा है न वागी चीज़ें हमने लगाई वह मैंने सिर्फ कॉपी किया है कापी करने के बाद मैं करूंगा मैं इसको कहाँ सकरूंगा मैं इसको भी सिस्वन यह वाला सारे मैं यहां पर फ्लोज्व कर दिये अब एक बार मैस को जल्दी से रेलोड यहां पर सिस्टम है न हो पूरा यहां पर आ चुका होगा दिखरा है दिख्वा गया है programmer आ गया है Coder की जगए एक काम करते हैं मैं इसको लिख देता हूं रो पोडर ठीक है प्रोडर लिख दिया मैंने यहां पर प्रोडर कर दिया है यहां पर क्या करना है यह तो हो गया हमारा इसका टेक्स्ट ठीक है मदा मारे प्रोगोडर के जित्ता टेक्स्ट वाला इससा था वो हो गया अब क्या करना है हमको यहाँ पर एक वो भी दाइड करना है कि भाही मेरा जो बायो होता है ना mostly बायो ही बोलता है इसको जिसमें हम लिखा रहेता है न की ये देर टेर कि अंड कोमा लगा के आए आम यूजिंग आयम यूजिंग और वाटसब्ट तो यहां गया यह रिलोड सेटिंग में गए तग यह तो हमारा सई से आने अप कर दिया लगा है इसमें थोड़ा सा ग्याप हो जाए तो मज़ा आजए ने यार तो size box size box का क्या करते है size box का क्या करते है इसकी height 8 का gap आजएगा so क्या होगा I think so यहाँ पर the norm आएगा I'm come and a अने के बाद एक बार इसको लोड करेंगे तो देखो रिलोड करने के बाद यह हो गया अब मैं चाहता हूं यहाँ देखो अब सही लगने लगा आब यह विल्कुल सही लग रहा हूंगा इक्जाक्ट थो नहीं बोलोगे बट और अल्मॉस्स एक साल लग रहा होगा एक तो यह नो अनॉय करती है बहुत icon कि भई मैं यह हूँ अब क्या करना है मुझे यहां पर बनाना है मेरा पूरा section कि मेरा accounts दिख रहा है then यहां पर मुझे यह चीज़े दिखाई दे रही है तो वो सब मुझे यहां पर पूरा create करना पड़ेगा so for that what I have to do कि भई यहां पर न मैं यहां column के बाद right after this column मैं इसको बनाता हूं and okay so यहां पर चाब इधर पर ठीक यहां पर मैं बनाता हूं क्या मैं बनाता हूं यहां पर एक list tile list tile के अंदर क्या होगा list tile के अंदर पर ही मेरे items आएंगे ठीक है list tile के जो items होते है न वो तो उसके लिए क्या करूंगा मैं लिखूंगा यहां पर leading leading के अंदर मैं यहां लिखूंगा अपना icon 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 के अंदर क्या आएगा यहां पर मेरा icon कौन सा icons.key ठीक है icons.key हो गया and यह हो गया मेरा कैसा icon देखेगा एक बार मैं दिखा देता हूं यह मेरा about somewhat ऐसा सा देखेगा देखो वट्चाप में थोड़ा सा different होता है बट इसमें मुझे भी यही मिला तो we'll go with this ठीक तो यह तो हो गया हमारा यह वाला अब क्या करते हैं इसको ऐसे सही तो लग नहीं रहा तो एक बार ना पाड़िंग देदेता हैं so wrap up with पाड़िंग में यह क्या करूँगा only करूँगा and only की जगह मैं इसकी पाड़िंग कहा से देदूँगा top से देदूगा एतनी ठीक है 6 और i think 7 तो यह होगी हमारी पाड़िंग अब क्या करा यह हो गया मेरा इतना section हो गया मेरा for this, ठीक, padding के just बाद, अब क्या करना है, मुझे यहाँ पर देना है title, तो title में तो भई मेरा text आएगा, सबसे पहले, text आएगा, text के अंदर क्या रहेगा, भई, तुम्हारी account की चीज़े, कि भई, तुम क्या लिखते हो, जैसे कि मैं लिखूँगा account, अगर you have seen, तो यहाँ पर आता है account, then account के अजाद आता है, यहाँ पर क्या, style हमारा, so style आएगा, text style, text style के अंदर क्या आएगा, मेरा यहाँ पर, font size, font size will be 17, ठीक है, यह हो गया मेरा, text, then यहाँ पर क्या होगा, I'll create subtitle, तो subtitle भी बनेगा मेरा, obviously हमाँ पर देखा होगा, WhatsApp में की subtitle क् आता है मेरा यहाँ पर, subtitle कुछ ऐसा साथ है, कि privacy, privacy, security, security, okay, and change number, ऐसा साथ है न, WhatsApp में, यहाँ पर लिखके, change number, जिसका क्या रहता है, जो styling रहती है, इसकी, वो about, about, कितने pixels रहती है, text style, text का size जो रहता है, वो 15 रहता है, ठीक है, तो हो गई हमारी, क्या हो गई हमारी, squat आप तो चलो, so, यह रही हमारी style, इसको एक बार क्या करता हूँ, मैं reload करके देखता हूँ, कि सखसे बैठा भी है, कि नहीं बैठा है, यारे, मैं ऐसी सोच रहा हूँ, सोच विचारी कर रहा हूँ, कि भई तो रहती है, तो मैं क्या करता हूँ, यह जो list tile है, इसको पूरे को ना, दुबारा दुबारा बार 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 यहाँ पर copy कर लेता हूँ, ठीक, till year, I'll do what copy, यहाँ पर किया, and इसको paste, ठीक, then again, paste, तीन बार हो गया, अभी क्या करता है, इसमें चीजे सबसे बरे change करते हैं, तो WhatsApp खोल लो, सब लोग अपने अपने, and चीजों को अपने accordingly देख देखका, change करो, ठीक, तो पहला थो तो तुम्हारा हो गया, accounts का, then second चीज के आदि तुम्हारी, charts, charts के अंदर यहाँ पर क्या रहता है, charts के अंदर यहाँ पर रहता है, हमारा, theme, theme के बाद हमारा, comma, wallpapers, then chart history, ठीक है, chart history रहती है, मेरी, ठीक, यहोगी मेरी chart history, बाकी सब चीज है, तो लगवग, लगवग, same ही रहने वाली है, second इसमें क्या आता है, second इसमें आता है, यहाँ पर हमारा, notifications, so, notifications, notifications, notifications हो गया, then यहाँ पर क्या आता है, और चीज़े आती है, like, message, message, मैं भी अतना WhatsApp की settings कोल के, यह चीज़े देख के बता रहा हूँ, settings हो गया, then यहाँ पर क्या हो गया, call, tolls, call, tolls हो गया, अब इतना एक बार, इसको एक बार reload करते है, and let's see, क्या पहुंच सा है, कहा पहुंच सा है, क्या changes करना है, चलो ठीक है, इतना तो सही लग रहा है, I तो टॉप से इसकी spacing को कम करो, 6, 6, and इसकी spacing को टॉप से 6 ही रहन देता है, ठीक, icons में जो हमारा notification वाला है, so for that notification यहाँ पर icons.notification, notifications, notifications, ऐसे, ठीक, notifications वाला हमारा जो रहता है, वो, देख ऐसी bell वाला, ठीक, तो यह हो गया हमारे इसके लिए, and charts के लिए क्या रहेगा, charts के लिए में यहाँ पर कर देता हूँ, icon.message, ठीक, icon.message, that will look like this, अब थोड़े बहत यार, exact तो अभी अपने को मिलेंगे ने, क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा deep digging करना पड़ेगा, थोड़ा धूनना उ अबर, tap किया, settings में गया, देखो, ऐसा अच्छा सा देखने लगा, right? मैं भी भी स्टिय सोच रहे है, gap थोड़ा सा कम करके देखता हूँ, मैं क्या करता हूँ, तो टॉप टे ना, 5-5 का gap देदेता हूँ, 5, that I think so will be fine, 5-5 का gap थोड़ा साही भी लगेगा, थोड़ा distance कम हो ज करेंगे, list style को न, वापस copy करेंगे, and similarly, यहाँ पर paste करेंगे, किस के लिए, for new things, that is, storage and data, ठीक है, and, यहाँ पर एक और बार copy करेंगे, किस के लिए, help के लिए, ठीक, तो यहाँ पर notifications की जगा, यहाँ पर आएगा हमारा, storage and data, so for that, storage, and, data, ठीक, यह हो गया, हमारा storage and data, and, यहाँ पर change हो के, क्या हो जाएगा, यह, change हो के, हो जाएगा, हमारा, network, and, network usage, comma, auto download, download, ठीक है, हमारा auto download भी हो गया, I think, so, and already, ठीक, download हो गया, then, यहाँ notification की जगध, change करके, क्या कर देते है, all right, word, circle, then, underscore outlined, ठीक है, circle outlined, कुछ ऐसा-सा देखेगा, ठीक, ही हो गया, हमारा circle outlined, and, यहाँ भी क्या होता है, notifications के, वालभी, storage के बाद, यहाँ पर आता है, हमारा help, ठीक, so, यहाँ पर मैं लिपता हूँ, एक help के लिए आ जाएगा, हमारा, help, and, उसके साथ, यहाँ पर, क्या आ जाएगा, यहाँ पर, help center वगेर, add up हो जाएगा, so, for that, I'll write, help center, comma, contact us, comma, privacy, policy, privacy, policy, ठीक, privacy policy, and, यह हो गया, and, यहाँ help में, help में, क्या होगा, जो हमारा, आइकन है, उसका, लोगो, मुझे, यहाँ पर, देखना पड़ेगा, उसका, logo, will be, I think, so, ऐसा रहेगा, help, outline, outline, underscore, लगेगा, help, outline, outline, ठीक है, हाँ, ऐसा, यही ठीक है, चलो, तो, यह हो गया, हमारा, help के लिए, and, जो हमारा, last, बचता है, that is what, that is, for invite a friend, तो, उसमें, क्या है, उसमें, तो, हमारा, subtitle, कुछ, रहेगा, ही नहीं, ठीक है, तो, subtitle, तो, मैं सबसे पहले, यहाँ पर, remove, कर देता हूँ, ठीक, so, subtitle, मैंने, यहाँ पर, हटा दिया, subtitle, की चगह, यहाँ पर, क्या है, direct, यहाँ पर, एक चीज़ है, that is, invite a friend, invite a friend, invite a friend, करके ही, एक हमारे बस चीज़ थी, तो, मैंने invite a friend कर दिया, plus, यहाँ भी क्या होगा, यहाँ पर, icons.people, people and underscore alt, ठीक, यह, कुछ, ऐसा सा लगेगा, ठीक है, ठीक होगा, हमारा icons. उसका, अब क्या करते हैं, फटाक से नहीं, इसको, reload मारते हैं, देखते हैं, क्या सही से बनाया है की नहीं बनाया है, या कुछ changes वगेरा करने की सर्वत है, कुछ देखना हो एक ना पड़ेगा, की नहीं, तो, देखो, अभी तक देख सकते हैं, तो बिल्कुल सही सा लग रहा है, एकदम perfect सा दिखने में लग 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 है, ऐसा लग रहा है, मालो अपनने बुकल नहीं परफेक्क सा बना दिया हो, आप क्या करते हैं, जल्दी से एक और चीज़ इसमें add up कर देते हैं quick, that is, की भई, obviously, इसको facebook ने खरीद लिया है, right, facebook ने ले लिया है इसको, तो उसका भी तो add up करना ही पड़ेगा न, तो क्या करते हैं, हम सबसे पहली चीज़ यहाँ पर बनाते हैं, एक column, चलो पहले column बना लेते हैं, padding तो बाद में adjust कर लेंगे, column बनाया, column के अंदर आएगा हमारा children, children के अंदर आएगा क्या भई है मेरा text, text, children के अंदर आएगा मेरा text, text के अंदर क्या आएगा, यहाँ पर data, that will be from, तो यह किसा है, किसका है, so from, from के बाद यहाँ पर आजाएगा क्या हमारी style, style के अंदर आएगा हमारा text, style, text style के बाद यहाँ पर क्या आजाएगा, इसका font size, तो कि obvious है, font size तो उसका दो ही नहीं है, कि भई, तुमने text तो दे दिया, वर font size, certify करो कि कितना font size, कैसा, क्या रखना है, then यहाँ भी गाएगा, एक और text आएगा, यहाँ पर एक और text, text के बाद क्या लिख देंगे, हम यहाँ पर लिख देंगे, from, facebook, facebook ने बहिया बनाया है, यहाँ फिर अभी तो शायद meta चल रहा है, I didn't check, meta ही है, ठीक है, चलो मेरे को तो भई, from, meta, meta कर दिया, and यहाँ पर क्या करा भई, इसका न, मैंने styling करी, styling करी, styling करने के बाद, what I'll write, I'll write, text style, text style के बाद, मैं लिखता है, यहाँ पर font size, font size, that will be 18, क्योंकि यह बड़ा है, and plus यहाँ पर एक और सी जाट हो जाएगी, that is, इसको bold करना है, so font weight, so font weight dot bold, तो हमारा bold हो जाएगा, ठीक, अब क्या करते हैं, इसको जल्दी से reload करते हैं, देखते हैं कैसा लगने लगा है, तो गए यहाँ, settings में गए, from meta, देखो, सही तो लग रहा है, but क्या scene है न, पहली चीस्त है, इसका size में एक point बढ़ा देता हूँ, इसका भी थोड़ा सा increase कर देता हूँ, about 16, and यहाँ क्या करना है, हमको न, इसमें padding देनी है, तो इसको padding में wrap करो, तो फटाक से padding, padding में wrap किया, wrap करने के बद यहाँ पर padding देनी है, क्या, मुझे देनी है, यहाँ पर padding symmetric में, simple बोलू तो यार, only करके top कर देना, उससे भी काम चल जाएगा, जिसे, क्या, यहाँ पर करो only, only के बद यहाँ पर करो top, top के बाद यहाँ पर कर दो, top पर यहाँ पर किती चाहिए, तो 60 कर दो, top से, reload मारो, देखते हैं क्या होता है, कहें वाप पर settings page में, देखो, अब दिख रहा है, from meta, meta की जगा यार, मैं तो कह रहा है, facebook जादा बेटर लगता था, facebook, ठीक, वो जादा दिखने में अच्छा लगेगा, तो meta और facebook यहाँ पर रहन दो, तो अब सही लग रहा है, अब देख सकते हैं, बुगल perfect लगने लगा है, देखने में भी, बाकी थोड़े बहुत, उपर नीचे तो रहेंगे, ups and downs तो चलते रहते हैं, right, तो I hope, जितना मैंने अभी तक बताया है, उतना पूरा आप लोगो समझ में आगे होगा, कहीं भी doubt लग रहा हूँ, कुछ भी समन नहीं आया हूँ, कोई भी section, chat page, status page, calls page, तो मुझे comment करना, बताना, कहां doubt आ रहा है, make sure कि आप bell button दबा दो, क्योंकि इसका जो last part आने वाद है, जिसमें हम main chat page बनाएंगे, वो आप miss out ना कर सको, okay, so I think this was pretty much it, इस video के लिए sufficient है, इससे जादा फिर हमको dedicated video लगती क्योंकि length बहुत बड़ी हो जाती next video की, जब इसी video की length बहुत बड़ी हो जाती, तो next video में हम क्य करेंगे, एक chart page बनाएंगे, पूरा complete, जिसमें भाई हमको दिख रहा होगा कि कैसे तुम, जैसी जैसे मैंने यहाँ पर flutter पे click किया न, इधर पे, तो हमारी पूरी chart जो represent होती है, जिसमें message करने का option हो गया रहा होता है, वो सब पूरा visible होगा, ठीक है, तो हम create करेंगे कि कै ऐसे होता है, तो stay tuned, and मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक ले, see ya, have a great day, and bye-bye.